नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों आज की इस वीडियो का जो टॉपिक है वो है टू रुपीस के एक वैल्यूएबल कॉइन के बारे में। वो कौन सा टू रुपीस का कॉइन है? वो है देशबंधु चित्तरंजन दास के उन्नीस सौ अट्ठानवे में बनाए गए दो रुपए के सिक्के। इसमें मैं आज आपको एक रेयर वैरायटी के कॉइन के बारे में बताने वाला हूं जो कि थिक और हैवी प्लेन चीट पर स्ट्रक की गई है। नॉर्मली आपने देखा होगा क्या देशबंधु चित्तरंजन दास वाले सिक्के जो आते हैं वो छह ग्राम वजन के आते हैं कॉपर निकल के, लेकिन जिस कॉइन के बारे में मैं बताने वाला हूं वो हैवी वेट प्लेन शीट पर स्ट्रक किया गया है जिसका वजन है एट पॉइंट डबल सिक्स ग्राम। अगर आप दोनों सिक्कों का कंपैरिजन करेंगे तो आपको वेट में डिफरेंस देखने को मिलेगा काफी ज्यादा। तो इस रेयर कॉइन की वैल्यू क्या है और क्या-क्या चीजें इस कॉइन में और देखने को मिलती है, कौन से मिंट से सिक्का बना था, यही सारी चीजें अच्छे से डिटेल में समझने के लिए वीडियो को आपको पूरा एंड तक देखना होगा। और आप भी मुझे बताना कि ये कॉइन आपके पास अवेलेबल है या नहीं है, क्योंकि एक रेयर और हाई वैल्यू का कॉइन है। इस कॉइन की कितनी ज्यादा वैल्यू है ये वीडियो में आपको समझ में आएगा कि कितना ज्यादा रेयर कॉइन है। एक कॉइन आता है हैदराबाद मिंट का, वो आपको सभी को पता है क्या उन्नीस सौ अट्ठानवे देशबंधु चित्तरंजन दास का उन्नीस सौ अट्ठानवे हैदराबाद मिंट का रेयर है जिसकी वैल्यू दस हजार से पच्चीस हजार रुपए तक चली जाती है। लेकिन इसके अलावा भी एक कॉइन रेयर है जो कि वेट में ज्यादा है, जिसका वजन ज्यादा है, जिसकी जो प्लेन शीट है वो थिक और हैवी प्लेन शीट पर स्ट्रक किया गया है। यही चीजें आज की इस वीडियो में समझते हैं। तो अब वीडियो को आप पूरा एंड तक देखें और अच्छे से समझें जिस कॉइन के बारे में मैं बताने वाला हूं आपको।
और दोस्तों आज की ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल होने वाली है, क्योंकि इसमें मैं आपको बताऊंगा दो रुपए के जो सिक्के हैं देशबंधु चित्तरंजन दास के, जो कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में जारी हुए थे, और ये सिक्के तीन मिनटों से जारी हुए थे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोएडा। मैंने इस सिक्के की पहले भी वीडियो काफ़ी बार बनाई है जिसमें मैंने बताया है क्या हैदराबाद मिंट का सिक्का इसमें वैल्यूएबल है और कलेक्टेबल है। अगर आपके पास दो रुपये का हैदराबाद मिंट का देशबंधु चित्तरंजन दास का सिक्का है तो उसकी कीमत दस हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये तक जाती है। लेकिन मैं आपको इसमें एक रेयर वैरायटी के बारे में बताना चाहता हूँ। तो अगर आपके पास दो रुपये के काफ़ी सारे कॉइन्स अवेलेबल है देशबंधु चित्तरंजन दास के, तो वो चीज़ उनमें ज़रूर चेक करें जो मैं अब आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो चीज़ मैं अब आपको बताऊंगा। ध्यान से सुने और अच्छे से वीडियो को समझें क्या मैं बताने वाला हूँ। उन्नीस सौ अट्ठानवे में दो रुपये के जो सिक्के आए थे दोस्तों, कॉपर निकल की धातु में देखने को मिले थे। छह ग्राम इनका वजन था, साइज 26 एम एम, ध्यान दे छह ग्राम वजन का। लेकिन इसमें एक हैवी वेट प्लेनचेट भी देखने को मिलता है। टू रुपी कॉइन, स्क्रीन पर जो कॉइन दोस्तों देख रहे हैं आप, ये कॉपर निकल का ही सिक्का है, लेकिन इसका जो वजन है वो है एट पॉइंट डबल सिक्स ग्राम।
और ये जो स्ट्रक हुआ है ये थिक और हैवी प्लेनचेट पर स्ट्रक हुआ है, यानी कि मोटी और भारी जो प्लेनचेट होती है। नॉर्मली ये सिक्का 6 ग्राम वजन में देखने को मिलता है, लेकिन इस सिक्के का वजन 8.66 ग्राम वजन का ये सिक्का है, यानी नॉर्मली सिक्के से वजन इसका ज़्यादा है। तो ये थोड़ा हैवी सिक्का है। ये सिक्के बहुत कम देखने को मिलते हैं और कलकत्ता मिंट की तरफ से ये सिक्के देखने को मिले हैं। ये रेयर की कैटेगरी में आते हैं। अगर आपको भी लगता है कि आपके पास देशबंधु चित्तरंजन दास के कॉइन है और वो देखने में थोड़े थिक और हैवी लग रहे हैं, थोड़े भारी लग रहे हैं नॉर्मली, अगर आप एक हाथ में 6 ग्राम वजन का सिक्का लोगे और एक हाथ में आप आठ पॉइंट डबल छः ग्राम का सिक्का लोगे तो आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। आपको नॉर्मल सी बात है कि आपको 8.66 ग्राम वाला सिक्का भारी लगेगा। तो इसमें एक रेयर वैरायटी भी आती है, ये शायद जानकारी आपको इससे पहले किसी ने ना दी हो, मैं बता रहा हूँ। और ये सिक्का ऑक्शन में मैंने देखा है, एक ऑनलाइन ऑक्शन में सात हजार रुपये तक की कीमत इसकी रखी गई है बेचने के लिए, छः से सात हजार रुपये की। काफ़ी बड़े बड़े ऑक्शन हाउस हैं हमारे आ, इंडिया में, Bombay auction, Todiwala auction, classical numismatic gallery, ऐसे कॉइन्स उनमें देखने को मिलते हैं। और ये रेयर कॉइन्स होते हैं जो कॉइन्स में थोड़ा बारीकी से काम करते हैं, उनको पता होता है क्या ये कॉइन का वेट ज़्यादा है, लेकिन जो नॉर्मली कॉइन आए थे उनका वजन कम है। जिनको नॉलेज नहीं है उनके हाथ में अगर ये सिक्का है तो शायद वो पता भी ना लगा पाए, क्योंकि उनको पता ही नहीं है। लेकिन जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ वो आप अच्छे से समझें। अगर आपको भी लगता है क्या आपके पास भी दो रुपये का कॉपर निकल का देशबंधु चित्तरंजन दास का सिक्का है, उसका वेट चेक करें। छः ग्राम वजन का है तो नॉर्मल सिक्का है, लेकिन 8.66 ग्राम अगर वजन का सिक्का है कॉपर निकल का कलकत्ता मिंट का, तो वो वैल्यूएबल हो जाता है, रेयर हो जाता है। तो आज की ये वीडियो शॉर्ट वीडियो थी, यही आपको इन्फॉर्मेशन देनी थी। क्या इसमें एक हैवी कॉइन भी देखने को मिलता है जो कि थिक हैवी वेट प्लेनचेट पर स्ट्रक किया गया ये कॉइन है जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। तो आशा करता हूँ ये जानकारी और ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो पसंद आई तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को दबा के ऑल सेलेक्ट कर ले ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
दोस्तों क्या आप एक कॉइन कलेक्टर हैं, आप घर बैठे मंगवाना चाहते हैं अपने कलेक्शन के लिए नोट और सिक्के, तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार एप्लीकेशन को। ये बेस्ट न्यूमिस्मेटिक एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पर, जहां पर बहुत सारे कॉइन्स और नोट अवेलेबल है, चाहे वो मुगल हो, एंशिएंट हो, ब्रिटिश इंडिया के कॉइन्स हो, रिपब्लिक ऑफ इंडिया के कॉइन्स हो, एरर कॉइन्स हो, या आप कलेक्शन करते हैं नोट्स का, यहाँ पर error notes, Republic of India के नोट्स, ब्रिटिश इंडिया के नोट्स अवेलेबल है। तो अभी के अभी जाके डाउनलोड करें कॉइन बाजार ऐप को, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है।